तो वेलकम है दोस्तों, नमस्कार है आप सभी का। इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं cip ranchi में जितने भी वैकेंसीज आई हुई हैं उनसे रिलेटेड स्टडी करेंगे, ठीक है। सीआईपी एक मनोचिकित्सा संस्थान है जो कि रांची कांके में स्थित है। अभी यहाँ पे वैकेंसी आ रही है ward attendant की, ठीक है, needle women की, उसके बाद medical record clerk हो गया, librarian हो गया, तो और ऑक्यूपेशनल थेरेपिस्ट। इन सभी के लिए एक सिंगल एग्जाम होगा आपका पचास मार्क्स का और इसमें समय एक घंटा दिया जाएगा, ठीक है। क्या पूछा जाएगा एग्जाम में कोई भी गारंटी नहीं है, लेकिन क्योंकि मनोचिकित्सा संस्थान है इसलिए ज़्यादातर उम्मीद हम लोग के जीके और साइंस का पोर्शन आता है। इसी के ध्यान में रखते हुए हम लोग पचास क्वेश्चन डेली के साइंस और जीके के करते हैं, ठीक है। आइए देखते हैं आज के क्वेश्चन। देखिए आज के क्वेश्चन थोड़े से टफ हैं तो इसको इजीली वे में धीरे धीरे समझते जाना है और हल करना है। पहला क्वेश्चन है कि लेजर निम्न सिद्धांत पर कार्य करती है। लेजर जो लाइट होता है, लेजर लाइट, यह किस सिद्धांत पे कार्य करती है, यह पूछा गया है क्वेश्चन में। इसका राइट आंसर हो जाएगा विकिरण का उद्दीप्त उत्सर्जन, ठीक है। विकिरण का उद्दीप्त उत्सर्जन के सिद्धांत पर लेजर लाइट कार्य करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर टू, इसमें पूछा गया है, पॉलिटी का क्वेश्चन है कि केंद्र की मंत्रिपरिषद को किसका विश्वास खोने पर त्यागपत्र देना होता है। तो सेंट्रल लेवल पे जो मंत्रिपरिषद बनता है, कैबिनेट, किसका अविश्वास प्रस्ताव, विश्वास खोने मतलब कि अविश्वास प्रस्ताव किसका देने पर यह त्यागपत्र देता है, तो लोकसभा का अविश्वास प्रस्ताव, किसका, केवल और केवल लोकसभा, ठीक है। संसद दो प्रकार के होते हैं, एक राज्यसभा संसद, एक लोकसभा संसद, लेकिन यहाँ पे केवल लोकसभा संसद की ही काउंटिंग की जाएगी, ठीक है। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री, इसमें पूछा गया है कि निम्न में से कौन पार्थिव ग्रह कठोर सतह वाला ग्रह नहीं है। पार्थिव ग्रह मतलब कि जिसका सतह कठोर है, जैसे कि पृथ्वी एक पार्थिव ग्रह है क्योंकि इसका सतह जो है कठोर है, ठीक है। तो इनमें से कौन सा ग्रह ऐसा है जो कि सतह कठोर नहीं है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बृहस्पति। बृहस्पति जिसको इंग्लिश में जुपिटर बोलते हैं, इसका सतह कठोर नहीं है, ठीक है। बाकी तीनों ग्रहों का सतह कठोर है और बृहस्पति हमारे सौरमंडल का, सोलर सिस्टम का सबसे बड़ा ग्रह भी है। ग्रह को इंग्लिश में प्लानिट बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है कि अखिल भारतीय प्राथमिक शिक्षा परिषद की स्थापना हुई थी, कब हुई थी? तो अखिल भारतीय जो आपका प्राथमिक चिकित्सा परिषद है, शिक्षा परिषद, इसकी स्थापना कब हुई थी? दोस्तों इसकी स्थापना हुई थी नाइनटीन फिफ्टी सेवन में, उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में, और हमारे ठीक देश आज़ादी के बस सब काम हो ही रहा था, उसी समय इसका भी काम कर दिया गया। आगे देखते हैं, क्वेश्चन है नेक्स्ट क्वेश्चन कि राष्ट्रीय ध्वज फहराने वाला पहला भारतीय था या थी, कौन थे बताना है। तो राष्ट्रीय ध्वज को फहराने वाला हमारे प्रथम भारतीय थे मैडम भिकाजी कामा। ठीक है, यहाँ पे देखिए हिंट भी कर दिया है था या थी, और था या थी जब भी करें ना हिंट तो समझ जाइए कि कई लेडी है, तो मैडम भिकाजी कामा इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखते हैं, क्वेश्चन है छः नंबर में, रक्त बिंबाणु को और किन नामों से जाना जाता है? रक्त बिंबाणु मतलब कि आरबीसी, ठीक है, RBC red blood cell, RBC. रक्त बिंबाणु को और किस नाम से जाना जाता है? तो रक्त बिंबाणु आरबीसी को थ्रोम्बोसाइट भी हम लोग बोलते हैं। क्या नाम बोलते हैं? थ्रोम्बोसाइट। आगे बढ़ते हैं और एक चीज़ नोट कर लीजिएगा कि जो आरबीसी होता है इसका जीवन काल 20 से 120 दिनों का होता है, लाइफ टाइम। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन सेवन नंबर, इसमें पूछा गया है कि भारत के आज़ाद होने पर किसने कहा था कि आज हमारे दुर्दिन यानी कि दुख के दिन की अवधि समाप्त हो गई। यह किसने बोला था कि आज हमारे दुर्दिन यानी कि दुखों का दिन समाप्त हो गया, यह किसने बोला था? तो दोस्तों यह बोला था पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। ठीक है, पंडित जवाहरलाल नेहरू जो कि भारत के प्रथम प्रधानमंत्री थे। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट, इसमें पूछा गया है जापान देश की राष्ट्रीय पशु क्या है? दोस्तों जापान एक काफ़ी डेवलपिंग कंट्री है और डेवलप्ड हम लोग को बोलना चाहिए, डेवलपिंग नहीं। और इसकी जो पशु है राष्ट्रीय पशु, इसको बोलते हैं आईबिस। क्या बोलते हैं? आईबिस। ऑप्शन वन इसका राइट आंसर हो जाएगा आईबिस। ठीक है, भारत का राष्ट्रीय पशु आप सभी को मालूम ही है, बंगाल टाइगर। आगे देखते हैं क्वेश्चन है नाइन नंबर कि सूर्य के प्रभाव से चिकित्सा कराने की जो प्रक्रिया है उसको क्या बोलते हैं? तो जब कोई चिकित्सा सूर्य के प्रभाव से किया जाता है, मतलब कि थेरेपी की जाती है, तो उसको किस प्रकार की थेरेपी बोला जाता है? दोस्तों इस प्रकार की थेरेपी को हीलियोथेरेपी बोला जाता है। ठीक है, हीलियोथेरेपी, क्योंकि सूर्य के कोर में क्या है, हीलियम है और हाइड्रोजन है, तो इसलिए इसको हीलियोथेरेपी बोला जाता है। आगे देखते हैं ग्यारह number sorry ten number question, इसमें पूछा गया है कि गुलाब दिवस कब मनाया जाता है? देखिए रोज डे, या समझ लीजिए कि यह भारतीय दिवस नहीं है, एक विदेशी फॉरेन कंट्री का है। तो गुलाब दिवस बारह फरवरी को और इसके दो दिन बाद, ठीक दो दिन बाद वैलेंटाइन डे मनाया जाता है ना। तो उस दिन बहुत कुछ होता है, बाबर का जन्म भी हुआ था उसी दिन। कोई पूछ दे आज कौन सा दिन है, तो जब आप नहीं बता पाइएगा तो बोल दीजिएगा बा, बाबर का जन्म है। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है कि निशांत बाग कहाँ पे स्थित है? देखिए निशांत बाग बहुत फेमस बाग है और यह आपका जम्मू कश्मीर में स्थित है।
ठीक है, जम्मू कश्मीर यहाँ पे केवल जम्मू दिया है। आगे देखते हैं, क्वेश्चन है, अब तो जम्मू अलग हो गया और कश्मीर भी अलग हो गया ना। क्वेश्चन नंबर बारह है, किसी रोलिंग, किस रोलिंग प्लान की क्या विशेषता होती है? किसी रोलिंग प्लान जो होता है इसकी क्या विशेषता होती है? देखिए दोस्तों, रोलिंग प्लान जो है भारत में एक प्लान है, हम लोग बोलते हैं जिसको रोलिंग प्लान जिस तरह कार्य करता है उसी तरह हमारा जो है पंचवर्षीय योजनाओं में जो क्या बोलते हैं यार उसको, रोलिंग प्लान की तरह ही काम करता है हमारा। मुझे याद नहीं आ रहा, रिकॉल नहीं कर पा रहा हूँ। चलिए जो भी है, एक मतलब कि एक वित्त संस्था की तरह कार्य करती है रोलिंग प्लान। और इसकी जो विशेषता होती है वह होती है कि इसमें सभी चीज़ें लोचनशीलता होती है, ठीक है, लोचनशीलता पाई जाती है। मुझे याद नहीं आ रहा है तो सॉरी दोस्तों, रिकॉल नहीं कर पाया इसको अच्छे से। देखिए तेरह नंबर क्वेश्चन में है कि एक अवतल लेंस बिंब का प्रतिबिंब बनाती है जो होता है, अवतल लेंस पूछा गया है, ठीक है, दर्पण नहीं। तो अवतल लेंस किसी बिंब का प्रतिबिंब कैसा बनाती है, किसी चीज़ का इमेज किस टाइप से बनाती है, ये पूछा गया है आपसे। इसका राइट आंसर हो जाएगा आभासी, सीधा और हासित, ठीक है, आभासी, सीधा और आश्रित। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह, इसमें पूछा गया है कि मुगल काल में निम्न बंदरगाहों में से किसको बाबुल मक्का यानी कि मक्का का द्वार कहा जाता था? तो बाबुल मक्का मुगल काल में किस द्वार को कहा जाता था? एक मिनट, कोई आ गया है, मैं थोड़ा सा काम कर लेता हूँ, ठीक है, बस जस्ट आया, तुरंत तुरंत जा रहा हूँ, जा रहा हूँ। तो चलिए, बीच बीच में काम आ जाता है तो जाना पड़ता है। देखिए क्वेश्चन क्या था, देखिए पेशेंट जो है ना उसको देखना है सबसे पहले, उसके बाद पढ़ाई लिखाई करना भी है, इसको भी नहीं छोड़ना है, दोनों को मेंटेन करके चलना है, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन है कि मुगल काल में निम्न बंदरगाहों में से किसको बाबुल का मक्का कहा जाता था? तो दोस्तों जो सूरत बंदरगाह था, ठीक है, सूरत आपका कहाँ पे है? गुजरात में। सूरत शहर, वहाँ पे जो बंदरगाह था, पोर्ट था, उसको मक्का का द्वार कहा जाता था। और सूरत आप सभी को मालूम है बहुत ही फेमस शहर है, अंग्रेज़ों की पहली फैक्ट्री यहीं पे बनी थी। साथ ही सूरत, सूरत तो जो है इसको डायमंड सिटी यानी कि हीरो का शहर भी कहा जाता है। और यहाँ पे बहुत अमीर अमीर आदमी है, एक तरह से समझ लीजिए कि भारत के लगभग ज़्यादातर अमीर यहीं पे बसते हैं। क्वेश्चन है, भारतीय थल सेना का सबसे पुराना रेजिमेंट कौन सा है? भारतीय थल सेना मतलब कि इंडियन आर्मी। इंडियन आर्मी का दोस्तों सबसे पुराना रेजिमेंट है बॉम्बे सेपर्स, ठीक है, बॉम्बे सेपर्स। और इंडियन आर्मी, नेवी और एयरफोर्स, इन तीनों का हेड कौन होता है? तो इन तीनों सेनाओं का हेड होता है भारत के राष्ट्रपति।
आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह, इसमें पूछा गया है कि ज्वालामुखी पर्वत माउंट सेंट हेलेंस कहाँ स्थित है? ठीक है, ये जो ज्वालामुखी पर्वत है कहाँ पे स्थित है? तो संयुक्त राज्य अमेरिका, शॉर्ट में बोले तो यूएसए में स्थित है। अमेरिका की राजधानी कहाँ है? तो वाशिंगटन डीसी अमेरिका की राजधानी है और अमेरिका का सबसे बड़ा शहर है न्यूयॉर्क। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सत्रह, इसमें पूछा गया है कि आर्थिक योजना का अभिप्राय क्या है? आर्थिक योजना का अभिप्राय क्या है? ठीक है, तो देखिए ये जो आर्थिक योजना है इसका अभिप्राय होता है स्रोत विनियोग। क्या होता है? स्रोत विनियोग। देखिए ये जो आर्थिक योजना है मतलब कि एक तरह से यह संस्था थी, कमेटी है जिसकी स्थापना पंडित जवाहरलाल नेहरू ने की थी उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी में। ठीक है, और नियोजन की तरह ही यह भी कार्य करते थे। क्वेश्चन नंबर अठारह देखते हैं, तो इसमें पूछा गया है कि यहूदियों के पूजा स्थल को क्या कहते हैं? जैसे कि हिंदुओं के पूजा स्थल को मंदिर, इस्लाम धर्म में पूजा स्थल को मुस्लिम धर्म में, इस्लाम धर्म में पूजा स्थल को हम लोग मस्जिद बोलते हैं। ठीक है, उसी तरह यहूदियों का जो पूजा स्थल होता है उसको क्या बोला जाता है? यहूदी यरूशलेम आपको मालूम है, यहूदियों का देश है। ठीक है, और ये जो है यहूदियों का पूजा स्थल, इसको हम लोग बोलते हैं सीनेगॉग। ठीक है, सीनेगॉग। और इनका जो हम लोग क्या बोलते हैं उसको धर्मशास्त्र, उनका नाम था तोराह। ठीक है, तो इसको भी नोट कर लीजिएगा, अक्सर पूछा जाता है कि यहूदियों का धर्म ग्रंथ कौन सा है? तोराह। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, प्रथम मानव रहित अंतरिक्ष यान कौन सा है? देखिए मानव रहित पूछा गया है, यानी कि मानव नहीं था उसमें, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? मानव रहित, और मानव सहित होता तो अपोलो टू होता, लेकिन है मानव रहित, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, क्या हो जाएगा राइट आंसर? देखिए मानव रहित है आपका लूना सोलह और अपोलो टू है मानव सहित, और यह रूस के द्वारा छोड़ा गया था। आगे देखते हैं क्वेश्चन है कि मलेरिया किस वर्ग से जनित होता है? मलेरिया जो है किस वर्ग से जनित होता है? तो दोस्तों मलेरिया जो है प्रोटोजोआ से जनित होता है। ठीक है, और इसको हम लोग बोलते हैं PB and PF. Shortly जब हम लोग लिखते हैं किसी रिपोर्ट में, rapid PF PB negative, rapid PF PB positive, rapid PF positive, malaria के पेशेंट को इस तरह से देते हैं। ठीक है, फैल्सीफेरम और वाइवेस इनके प्रोटोजोआ का नाम होता है। देखिए क्वेश्चन है कि किसी गतिशील पिंड का वेग आधा करने से उसका संवेग क्या होगा? फिजिक्स का क्वेश्चन है। जब किसी गतिशील पिंड का वेग हम लोग आधा कर देते हैं, हाफ कर देते हैं, तो उसका क्या हो जाएगा? उसका संवेग भी आधा हो जाता है। ठीक है, वेग आधा तो संवेग भी आधा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन में पूछा गया है कि हाइड्रोजन और कार्बन मोनोऑक्साइड का मिश्रण को क्या बोलते हैं? हाइड्रोजन, ठीक है, और कार्बन मोनोऑक्साइड, कार्बन मोनोऑक्साइड मतलब सीओ और हाइड्रोजन मतलब कि एच टू, ठीक है। तो जब इन दोनों का मिश्रण कर देंगे तो बन जाएगा वाटर गैस। क्या बनेगा? वाटर गैस, जिसको जल गैस भी बोला जाता है, ठीक है। और अगर केवल हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को मिला देंगे तो जल बन जाएगा, लेकिन जब हाइड्रोजन और कार्बन मोनोऑक्साइड मिला देंगे तो वाटर गैस बन जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री में देखते हैं, इसमें पूछा गया है कि ऑलिव की शाखा किसका प्रतीक है? ऑलिव की जो शाखा है यह किसका प्रतीक है? जैसे कि लाल त्रिकोण परिवार नियोजन का प्रतीक है, ठीक है। उसी तरह ऑलिव की शाखा किसका प्रतीक है यह पूछा गया है। तो ऑलिव की शाखा जो है शांति का प्रतीक होता है। आगे देखते हैं, सभ्यता एवं संस्कृति का प्रतीक क्या होता है? सभ्यता एवं संस्कृति का प्रतीक होता है कमल का फूल, ठीक है, जो कि हम लोग का राष्ट्रीय फूल भी है कमल। चौबीस नंबर क्वेश्चन में है, घरेलू विद्युत आवेश में आवृत्ति होती है, कितने हर्ट्ज की आवृत्ति होती है? तो दोस्तों हम लोग जितने भी घर में बिजली सप्लाई होता है इसमें पचास हर्ट्ज की आवृत्ति होती है, ठीक है। कितने हर्ट्ज? पचास हर्ट्ज। नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं, तो इसमें पूछा गया है कि किसी सेल, सेल मतलब कि बैटरी, सेल में विभव बल यानी कि विद्युत वाहक बल, विभव बल मतलब विद्युत वाहक बल मापा जाता है। तो किसी सेल में विद्युत वाहक बल को किसमें मापा जाता है? इसको हम लोग बोलते हैं विभव मापी, ठीक है। विभव मापी द्वारा विद्युत वाहक बल को मापा जाता है। क्वेश्चन नंबर छब्बीस, इसमें पूछा गया है कि गल्फ स्ट्रीम गर्म पानी की एक समुद्री धारा है जो निकलती है। गल्फ स्ट्रीम जो समुद्री जलधारा है यह कहाँ से निकलती है? सिंपली यही पूछा गया है। तो देखिए ये जो गल्फ स्ट्रीम है आपका मैक्सिको की खाड़ी से निकलती है। खाड़ी को हम लोग क्या बोलते हैं? जैसे कि बंगाल की खाड़ी तो बे ऑफ बंगाल, मैक्सिको की खाड़ी तो बे ऑफ मैक्सिको, ठीक है। आगे देखते हैं सत्ताईस नंबर क्वेश्चन, यहाँ पे अलेक्जेंडर सिकंदर, जो जीता वही सिकंदर, सिकंदर का नाम काफ़ी फेमस है। तो क्वेश्चन है कि सिकंदर ने किस समय भारत पर आक्रमण किया? दोस्तों जिस समय मगध में धननंद का शासक था और उसी समय चाणक्य थे और सिकंदर भी उसी समय आक्रमण किया था, तीन सौ छब्बीस ईस्वी पूर्व का समय था, ठीक है। सिकंदर की सेना काफ़ी विश्व विजय सेना थी, विश्व विजय की उम्मीद में लेकर गई थी, लेकिन भारत में <laughs> उसका भरता निकल गया, मतलब कि वो जो नदी था ना पार नहीं कर पाया था व्यास नदी को। पंजाब के जो राजा थे उस समय, क्या नाम था, पोरस, वे युद्ध में हार गए, लेकिन उसकी जो सिकंदर की सेना थी वह उस नदी को पार नहीं कर पाया और भारत नहीं जा पाया। अंत में सिकंदर का डेथ हो जाता है बेबोलिन में। क्वेश्चन है कि चोल कालीन यानी कि चोल शासक जिस समय था उस समय की बात है, चोलकालीन स्वायत्त शासन प्रणाली की जानकारी मुख्य स्रोत क्या है? तो चोल शासन के बारे में अगर आपको जानना है तो सबसे ज़्यादा ये ग्रंथ आपको जानकारी देगा। इसका नाम है उत्तर मेरू अभिलेख, ठीक है, उत्तर मेरू अभिलेख। आगे देखते हैं उनतीस नंबर क्वेश्चन, इसमें पूछा गया है कि निम्न में कौन दमन और दीव के मध्य स्थित है? तो दोस्तों दमन और दीव के मध्य कौन स्थित है देख लीजिए। दमन और दीव जो है दो छोटे-छोटे आपके, पहले तो दो होते थे, अब एक ही हो गए हैं, दमन दीव, दादर और नगर हवेली, ठीक है। इन सबको एक ही केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया है और इनके जो बीच में है खंबात की खाड़ी स्थित है गुजरात के सामने। थर्टी नंबर क्वेश्चन देखते हैं। तो क्वेश्चन है कि सेंट जॉर्ज द्वीप ठीक कहाँ स्थित है, ये पूछा गया है। सेंट जॉर्ज जो द्वीप है यह कहाँ पे स्थित है ये पूछा गया है। देखिए ये वास्को डी गामा के पास स्थित है और वास्को डी गामा कहाँ है, तो वास्को डी गामा गोवा में स्थित है, ठीक है। आगे देखते हैं, गोवा में एक शहर का नाम है और वास्को डी गामा वही पुर्तगाली नाविक था जो कि भारत की खोज किए थे, मतलब कि भारत के समुद्री मार्ग की खोज किए थे, भारत की खोज नहीं किए थे। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है। तो आगे बढ़ते हैं दोस्तों, मेरे पिताजी आ गए थे, ठीक है। देखिए घर में वीडियो बनाने का ना यही दिक्कत होता है, अपने लैब में वीडियो बनाते हैं तो वहाँ पे कोई नहीं आता है, आज थोड़ा घर में बना रहे हैं तो दिक्कत हो रहा है। क्वेश्चन है, मानव शरीर में सबसे अधिक आयोडीन कहाँ पाया जाता है? ठीक है, मानव शरीर में सबसे ज़्यादा जो आयोडीन होता है यह थायराइड ग्रंथि में पाया जाता है और जब थायराइड ग्रंथि में आयोडीन की कमी हो जाती है तो हमें क्या हो जाता है, थायराइड हो जाता है, जिसको हम लोग घेंघा रोग भी बोलते हैं। आगे देखते हैं, क्वेश्चन है कि एक नॉटिकल मील में कितने मीटर के बराबर होता है। एक नॉटिकल मील, नॉटिकल मील का यूज जो है दूरी नापने के लिए किया जाता है और समुद्र के रास्ते में अक्सर नॉटिकल मील का ही प्रयोग किया जाता है नाव में। एक नॉटिकल मील में अठारह सौ बावन मीटर होते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है कि राज्यसभा के लिए चयनित या नामित प्रथम फिल्म अभिनेत्री कौन थी? कौन ऐसी व्यक्ति थी कि राज्यसभा का सदस्य बने थे? तो इनका नाम है नरगिस दत्त, ठीक है। काफ़ी फेमस हस्ती थी नरगिस दत्त और राज्यसभा में गए थे। प्रथम ऐसी व्यक्ति थी जो कि फिल्म के क्षेत्र से उठकर गए थे।
आगे देखते हैं, क्वेश्चन है कि कॉरपोरेट टैक्स, जिसको हम लोग निगम कर भी बोलते हैं हिंदी में, कॉरपोरेट टैक्स इंग्लिश में, हिंदी में निगम कर, यह किस पर लिया जाता है? तो दोस्तों कॉरपोरेट टैक्स जो है कंपनियों की आमदनी से लिया जाता है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और यह किसके द्वारा लिया जाता है, किस सरकार के द्वारा? तो सेंट्रल गवर्नमेंट यानी कि केंद्र सरकार के द्वारा लिया जाता है। ठीक है, आगे देखते हैं, क्वेश्चन है कि योजना में कोर सेक्टर से आशय क्या है। देखिए कोर सेक्टर किसको कहा जाता है? तो कोर सेक्टर हम लोग बोलते हैं चयनित आधारित उद्योग, जैसे कि आपका सीमेंट उद्योग हो गया, ठीक है, फिर लोहा उद्योग हो गया, जितने भी बड़े बड़े फैक्ट्री होते हैं, भारी फैक्ट्री जिसको हम लोग बड़े बड़े उद्योग बोलते हैं, ठीक है, ये सभी आपके चयनित आधारित उद्योग हैं जिसको कोर सेक्टर बोला जाता है। ठीक है, इसका प्रयोग जो है अक्सर बजट वगैरह के बनाने में किया जाता है। क्वेश्चन है थर्टी सिक्स नंबर, इसमें पूछा गया है कि राष्ट्रीय स्वतंत्रता संग्राम आंदोलन के दौरान किसने कहा था तख्ते लंदन तक चलेगी तेरे हिंदुस्तान की? तो ऐसा किसने कहा था? जरूर ही देखिए नाम से ही एकदम शायरी जैसा लगता है, तो इनका नाम होना चाहिए क्या? बहादुर शाह जफर। बहादुर शाह जफर ने ये बोला था, जिसको अंग्रेज़ों ने मारकर रंगून पहुंचा दिया था और पेंशन दे दी थी ना, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा रंगून, सॉरी रंगून बोल रहा हूँ, ये बहादुर शाह जफर। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। पूछा गया है कि भारत में वित्तीय आयोग का प्रमुख कार्य क्या है? भारत में जो वित्त आयोग बनाया गया है, ठीक है, इनका प्रमुख कार्य क्या है? दोस्तों वित्त आयोग पाँच वर्षों के लिए बनता है और इसका जो प्रमुख कार्य होता है वह होता है कि सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट के बीच आपका जितना भी राजस्व होता है, अर्निंग होता है, रेवेन्यू होता है, इन सब का बंटवारा करता है केंद्र सरकार और राज्यों के सरकारों के बीच में। ठीक है, क्वेश्चन नंबर और जो है उसमें पाँच मेंबर होते हैं, उसको भी जान लीजिएगा। क्वेश्चन है अड़तीस, मक्खी का लार्वा को क्या कहते हैं? तो मक्खी के लार्वा को मैगेट कहा जाता है। टेडपोल आपके तितली के लार्वा को कहा जाता है, सॉरी टेडपोल मेढक के लार्वा को कहा जाता है और कैटरपिलर तितली के लार्वा को कहा जाता है। बहुत ही जरूरी क्वेश्चन है, आप चाहें तो नोट कर सकते हैं। थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन में देखते हैं, इसमें पूछा गया है कि स्थगन प्रस्ताव, स्थगन प्रस्ताव का उद्देश्य तो होता है, स्थगन प्रस्ताव का उद्देश्य क्या होता है? ठीक है, तो देखिए स्थगन प्रस्ताव का उद्देश्य क्या होता है ये पूछा गया है। यार फिर बुला रहे हैं, लेकिन अब की बार नहीं जाऊंगा, अभी वीडियो को कंप्लीट करूंगा। ठीक है, तो स्थगन प्रस्ताव का उद्देश्य होता है सदन का ध्यान अति आवश्यक लोक महत्व के मामले में आकर्षित करना, ठीक है। अति आवश्यक जो बहुत ज़रूरी होते हैं लोक आवश्यक महत्व, उनके मामले में ध्यान आकर्षित करना इसका मेन उद्देश्य होता है। क्वेश्चन नंबर चालीस है, इसमें पूछा गया है कि राज्य की कार्यपालिका शक्ति निहित होती है, राज्य की जो कार्यपालिका की शक्ति होती है यह किसमें निहित होती है, ये पूछा गया क्वेश्चन में। देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा राज्य की कार्यपालिका की शक्ति राज्यपाल पे नियुक्त होती है, क्योंकि राज्यपाल जो है राज्य का संवैधानिक प्रधान होता है। और राष्ट्र की बात की जाए तब राष्ट्र में हो जाएंगे आपके राष्ट्रपति। आगे देखते हैं दोस्तों, तो क्वेश्चन है कि ब्लू चिप कंपनी किसे कहते हैं, ठीक है। ये जो ब्लू चिप कंपनी है इसको किसे कहते हैं, तो देखिए जिसका वित्तीय स्थिति अत्यंत सुदृढ़ हो उसको हम लोग ब्लू चिप कंपनी बोलते हैं। जिसका वित्तीय यानी कि फाइनेंशियल कंडीशन जो है बहुत ही सुदृढ़ हो, अच्छा हो, उसको हम लोग बोलते हैं ब्लू चिप कंपनी। जैसे कि आपका सेल हो गया, ठीक है, और भी बहुत सारे हैं जितने भी महारत्न कंपनियां हैं उसको आप बोल सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन रात्रि के प्रथम पहर में गाए जाने वाला एक राग है। तो देखिए रात्रि में गाए जाने वाला राग कौन सा है, तो इसको हम लोग बोलते हैं राग भूपाली, ठीक है, राग भूपाली। आगे देखते हैं फोर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन, इसमें पूछा गया है ओलंपिक खेलों में महिला की भागीदारी कब से शुरू हो गई थी। दोस्तों जितने भी ओलंपिक खेल हुए हैं इसमें उन्नीस सौ ईस्वी में एकदम सिंपल ही है, उन्नीस सौ ईस्वी, इसी में महिला की भागीदारी होना शुरू हो गया था। प्रथम ओलंपिक खेल यूनान में खेला गया था सात सौ छिहत्तर ईस्वी में। क्वेश्चन है उल्टा झंडा किसका प्रतीक है। जब हम लोग झंडा को उल्टा कर देते हैं ना तो इसका मतलब क्या होता है। देखिए जब भी झंडा उल्टा हो जाए तो इसका मतलब होता है कि संकट आने वाला है या संकट आ गया है, ठीक है। तो ऐसा अक्सर वार की स्थिति में ही किया जाता है जनरली, जब हमें किसी देश से संकट ऐसा ही आ जाती है तो। और भारत के सामने मुझे नहीं लगता है कि अब ऐसी स्थिति बनेगी, भगवान अल्लाह ना करे कभी ऐसी स्थिति बने, ठीक है। क्वेश्चन है कि आंध्र प्रदेश की स्थानांतरित कृषि किस नाम से जानी जाती है। स्थानांतरण कृषि मतलब दोस्तों कि आज हम लोग यहाँ पे करें कृषि, फिर यहाँ पे छोड़ दिए, फिर दूसरे जगह पे ज़मीन पे कर रहे हैं कृषि, फिर उसको भी छोड़ दिए, फिर दूसरे जगह पे ज़मीन कर रहे हैं, तो इसको तो झूम खेती बोला जाता है पूर्वोत्तर भारत में, लेकिन आंध्र प्रदेश में इसको हम लोग पोडू बोलते हैं। क्या बोलते हैं? पोडू, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स देखते हैं, इसमें है कि हम्बोल्ट धारा किस समुद्र में किस समुद्र तट के निकट प्रवाहित होती है। हम्बोल्ट धारा किस समुद्र में किस तट के निकट प्रवाहित होती है, ये पूछा गया है। देखिए जियोग्राफी क्वेश्चन है एंड अच्छा क्वेश्चन है। तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, यानी कि प्रशांत महासागर में दक्षिण अमेरिका के पश्चिमी तट के पास। ठीक है, प्रशांत महासागर सबसे बड़ा महासागर है, इसको भी नोट कर लीजिएगा। आगे देखते हैं फोर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन, इसमें पूछा गया है चोल के विषय में सर्वप्रथम जानकारी किस पुस्तक से प्राप्त होती है? तो चोलों के विषय में जो है सबसे ज़्यादा जानकारी हमें अष्टाध्यायी, जो कि पाणिनि द्वारा रचित सबसे प्रथम संस्कृत का ग्रंथ था, इसी से दोस्तों चोल वंश के बारे में जानकारी मिलती है। पाणिनि को संस्कृत का पितामह भी कहा जाता है या संस्कृत व्याकरण का रचयिता भी कहा जाता है। फोर्टी एट नंबर क्वेश्चन देखते हैं, इसमें पूछा गया है कि मार्को पोलो कहाँ का रहने वाला था? मार्को पोलो जो यात्री था, आ, उसको क्या बोलते हैं, कौन सा यात्री जो नाव चला गया था यार, नाविक ही समझ लीजिए सिंपली, ठीक है। तो मार्को पोलो जो यात्री था यह था इटली का रहने वाला, ठीक है, भारत भी आया था घूमने के लिए। और यार एक चीज़ तो बात सही है कि जो भी लोग टूरिस्ट होते हैं ना, उनके माइंड एकदम फ्री होता है, तो हमें भी घूमना चाहिए। घूमने से कभी भी इनकार मत कीजिए, जब भी मौका मिले घूम लीजिए, ठीक है। माइंड बहुत ज़्यादा फ्रेश हो जाएगा, खुलेगा, अच्छा रहेगा। क्वेश्चन नंबर उनचास है कि विख्यात सोमनाथ मंदिर को किसने नष्ट किया था? विख्यात फेमस सोमनाथ का जो मंदिर था, इसको दोस्तों अपने उनतीस साल की उम्र में महमूद गजनी, गजनी का मूवी देखे होंगे आमिर खान वाला, वो गजनी नहीं, महमूद गजनी ने सोमनाथ मंदिर को एक हज़ार पच्चीस ईस्वी में लूटा था और सबसे बड़ी लूट थी उसकी, ठीक है। भारत में सोलह बार आक्रमण किया था मोहम्मद गजनवी ने, सत्ताईस साल में गद्दी के चढ़ा था। और आजकल के लड़के सत्ताईस साल में तक तैयारी ही करते हैं नौकरी, और कुछ नहीं कर रहे हैं, बस तैयारी कर रहे हैं। दोस्त ऐसी ज़िंदगी को नहीं जीना है यार, काम कीजिए, पढ़ाई कीजिए, ये मेरा एजेंडा है, ठीक है। न केवल पढ़ाई करना है, न केवल काम करना है, काम के साथ पढ़ाई। जब आपके पास अच्छा अर्निंग आने लगे फिर भी आप पढ़ाई कीजिए, ठीक है। पढ़ाई को नहीं छोड़ना है और ना काम को छोड़ना है, दोनों को बैलेंस करके जाना है, क्योंकि बैलेंस का नाम ही ज़िंदगी है। आगे देखते हैं पचास नंबर क्वेश्चन, इसमें पूछा गया है अंतिम क्वेश्चन में कि सूर्य से आती हुई परावैज्ञानिक किरणों यानी कि अल्ट्रावायलेट रेस से कौन हमें बचाती है? तो देखिए हमें बचाती है ओजोन। ओजोन का सूत्र है ओ थ्री, और ओ थ्री यानी कि इसमें ऑक्सीजन के तीन अणु हैं। ओजोन को जो है सबसे ज़्यादा हानिकारक पहुंचाता है C F C gas, C F C यानी कि क्लोरोफ्लोरोकार्बन। सी एफ सी का जो एक अणु होता है ना, ओजोन के लगभग एक हज़ार अणुओं को मार देता है। जी हाँ दोस्तों, ठीक है। और यह आपका एयर कंडीशनर, रेफ्रिजरेटर से स्रावित होता है। और सरकार बोलेगी कि इनका प्रयोग कम करें। अरे भाई इनका प्रयोग कम करना है तो आप डायरेक्टली फ्रिज को ही इतना रेट बढ़ा दीजिए इनके आदमी नहीं खरीद पाए, ठीक है। सिंपली यार सब कुछ सरकार के पास ही सॉल्यूशन है, और झूठ मूठ का मतलब ढिंढोरा पीटती है सरकार।
चलिए जो भी है, हमें तो पढ़ना है अभी सिंपली, और जहाँ तक है इसको लाइफ में यूज करना है। चलिए इस वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय। चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लें एंड इसी तरह की आपकी वीडियो दी जाएगी। नेक्स्ट वीडियो में आपको और अच्छा कंटेंट दिया जाएगा एंड अगर कुछ गलती हो रही है हमसे तो बताइएगा, हम उसको सुधारने की कोशिश करेंगे। जो भी आपके डाउट है वो कमेंट में डाल दीजिएगा, हम आपके कमेंट पढ़ लेंगे जैसे ही समय मिलता है। Thank you दोस्त, आपने ये वीडियो देखा इसके लिए धन्यवाद।